नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। जो लोग कोरोना को ऐसे ही ले रहे हैं कि कोरोना तो बस हवा है, कुछ नहीं होने वाला है, उन लोगों को अभी जो खबर मैं बताने जा रही हूं उससे लगेगा कि इस कोरोना ने लोगों से क्या कुछ छीना है और लोगों को जिंदगी भर की चोट दे दी है। हम सब जानते हैं कि कोरोना ने कई परिवारों को तोड़ा है। किसी ने अपनी माँ को खोया है तो किसी ने अपने पिता को खोया है, किसी ने अपने बच्चे को खोया है। लेकिन बात करें अगर यंग चिल्ड्रन की तो उनका एक डेटा सामने आया है जिसमें बताया गया है कि किस उम्र के कितने बच्चों ने माँ बाप को खोया है, किसी ने वन ऑफ द पेरेंट खोया है और कुछ बेघर हुए हैं। National commission for protection of child rights ने एक डेटा जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि एक लाख सैंतालीस हजार बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खोया है इस कोरोना की वजह से। इसमें 76,000 लड़कियां हैं और 70,000 लड़के हैं। अप्रैल 2020 से अब तक देश में 10,000 से ऊपर बच्चे अनाथ हुए हैं। एक लाख छत्तीस हजार से ऊपर बच्चों ने माता-पिता में से किसी एक पेरेंट को खोया है और 488 बच्चों को उनके ही पेरेंट्स ने छोड़ दिया है। तो कुल मिलाकर एक लाख सैंतालीस हजार बच्चे जो हैं बिना पेरेंट्स के रहे हैं। इसमें से 59,000 बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र 8 से 13 साल की है, यानी कि छोटे हैं, अभी पढ़ाई की उम्र है। 22,000 बच्चे 14 से 15 साल के हैं, 22,000 16 से 18 साल के और 26,000 4 से 7 साल के बच्चे हैं। इन बच्चों में से एक लाख पच्चीस हजार बच्चे ऐसे हैं जिनके पास अब सिर्फ सिंगल पेरेंट बचा है। वो या तो अपनी मदर के साथ रह रहे हैं या अपने फादर के साथ। 11,000 बच्चे ऐसे हैं जो अब अपने किसी परिवार के सदस्य के साथ रह रहे हैं और 8,400 बच्चे ऐसे हैं जो किसी गार्जियन के भरोसे अब रहेंगे। ये बच्चे, इनका फ्यूचर, इनकी ज़िंदगी कितनी कठिन होगी और इनकी ज़िंदगी में जो कुछ प्रॉब्लम्स और कठिनाइयाँ आगे जाकर आएगी, हर वक्त उन्हें ये कोविड याद आएगा। तो जिस कोविड को इजी लिया जा रहा है कि अरे कुछ नहीं है, सिर्फ हवा बनाया हुआ है, ये डेटा बोल रहा है कि कितने बच्चे अनाथ हुए हैं। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।